Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों चाइना के अंदर जो सेकेंड क्वार्टर की जीडीपी का ग्रोथ डेटा है वो सामने आया है, जिसमें देखने को मिलता है कि यहां पर भारी गिरावट हुई है। देखिए, इसको लेकर कंसर्न बढ़ रहा है कि चाइना भी क्या जापान के रास्ते जा रहा है, क्योंकि जापान में अगर आप देखोगे पिछले दो दशक में जो पूरी ग्रोथ है वो स्टैग्नेंट हो गई है। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि पांच साल में होने वाला एक मीटिंग होता है जिसको थर्ड प्लेनम कहते हैं चाइना के अंदर, वो भी स्टार्ट हो गया है और इसके अंदर डिस्कस किया जाएगा कि चाइना आगे किस रास्ते पर जाएगा, मतलब वहां की जो इकोनॉमी है उसको सुधारने के लिए क्या किया जाएगा। ये भी एक बड़ी मीटिंग होती है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा। लेकिन उसके पहले मैं आप सबको बता दूं कि हमारा परसों से जो नया जीएस फाउंडेशन बैच है, that is Pratigya batch, ये स्टार्ट हो रहा है। इसके अंदर खास बात यह है कि इस बार हमने क्या किया है कि अगर आप 2025 में प्रीलिम्स एग्जाम क्रैक भी कर लेते हैं तो आपको जो पूरा का पूरा फीस है वो भी यहां पर रिफंड कर दिया जाएगा। साथ ही साथ एक साल की वैलिडिटी यहां पर बढ़ा दी जाएगी। और जैसा कि आपको पता ही है, हमारे इस बैच के अंदर जो लाइव क्लासेस है वो मिलता है, पर्सनल मेंटर मिलते हैं, टेस्ट सीरीज मिलता है, अठारह UPSC के बुक्स आपके घर तक डिलीवर किए जाते हैं। तो ज्वाइन करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE, ताकि आप मैक्सिमम जो discount है वो ले सकें। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, चाइना का जो जीडीपी ग्रोथ का डेटा है सेकेंड क्वार्टर का, अब इसमें ध्यान से समझिएगा, भारत के अंदर जब हम क्वार्टर की बात करते हैं तो बेसिकली यहां पर अगर आप देखोगे तो हमारा जो फाइनेंशियल ईयर है वो फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट होता है, लेकिन चाइना के अंदर जो फाइनेंशियल ईयर है वो फर्स्ट जनवरी से ही स्टार्ट होता है। तो सेकेंड क्वार्टर चाइना के लिए कौन सा हुआ, क्योंकि पहला क्वार्टर तो क्या है जनवरी, फरवरी, मार्च, ये पहला क्वार्टर हो गया। और जो सेकेंड क्वार्टर है चाइना के लिए वो हो गया अप्रैल, मई और जून का। मतलब हमारे लिए फर्स्ट क्वार्टर होता है अप्रैल, मई, जून, लेकिन उनके लिए होता है सेकेंड क्वार्टर अप्रैल, मई, जून का। तो मैं बात कर रहा हूं सेकेंड क्वार्टर की, अप्रैल, मई, जून में चाइना का जो जीडीपी ग्रोथ का डेटा है वो आया है 4.7%। अब आप कहोगे 4.7% तो स्टिल ठीक है, इसमें भारी गिरावट की क्या बात है। मैं आपको बताता हूं, एक्चुअली इसके पिछले वाला क्वार्टर अगर आप देखो, फर्स्ट क्वार्टर, यहां पर जो जीडीपी ग्रोथ हुआ था वो हुआ था 5.3% और सेकेंड क्वार्टर में भी ये एक्सपेक्टेशन था कि ये 5.1% होगा। तो हमेशा अपने एक्सपेक्टेशन के आधार पर देखना चाहिए कितना हुआ है। तो एक्सपेक्टेशन था 5.1%, लेकिन एक्चुअल में आया है जीडीपी ग्रोथ का डेटा that is 4.7%। इसीलिए यहां पर एक बड़ी गिरावट बताई जा रही है। और पिछले पांच क्वार्टर में अगर आप देखोगे यहां पर तो ये सबसे निचले स्तर पर आपको देखने को मिलेगा। और इसी की वजह से यहां पर अब क्या हुआ है कि इसको लेकर जो एक पूरी डिस्कशन है, जो एक पूरी मीटिंग है, जिसको मैं बताता हूं, यहां पर आप देख सकते हो, इसको कहा जाता है थर्ड प्लेनम मीटिंग। एक्चुअली क्या है ना, चाइना के अंदर आप सबको पता है एक पार्टी है, that is communist party, CPC जिसको कहा जाता है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना, ठीक है। अब आपको याद होगा 2022 में वहां पर एक कांग्रेस की मीटिंग हुई थी इसी कम्युनिस्ट पार्टी की, जिसके अंदर यहाँ पर जो मेन लोग लीड करेंगे चाइना को वो कौन होंगे, लगभग 300 के आसपास उनको चुना जाता है इस पूरे कांग्रेस के अंदर। तो वो जो कांग्रेस की मीटिंग हुई थी वो हुई थी 2022 में, और उसमें डिसाइड किया गया था कि शी जिनपिंग को तीसरा टर्म दिया जाएगा। वो तो एक पॉलिटिकल मीटिंग हो गया, लेकिन उसी प्रकार से हर पांच साल में एक बार एक प्लेनम मीटिंग होती है जिसके अंदर लॉन्ग टर्म सोशल और इकोनॉमिक पॉलिसीज को लेकर डिस्कशन होता है। तो वो एक्चुअली यहां पर स्टार्ट हो चुका है और इसीलिए यहां पर ये जो पूरा डेटा सामने आया है चाइना की जीडीपी ग्रोथ का, उसको लेकर काफी ज्यादा डिस्कशन किया जाएगा। और यहां पर जो स्लो डाउन है, देखिए जो मैं आपको बोल रहा था, जो कि डेटा में सामने आया है, इसके इस मीटिंग के अंदर डिस्कशन होगा कि यहां पर कैसे चाइना की जो ग्रोथ है उसको बढ़ाया जा सकता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, ये डेटा उसी दिन पब्लिश किया गया जब प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने जो थर्ड प्लानिंग की मीटिंग है उसको यहां पर स्टार्ट की, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन अब यहां पर सबसे पहला यह है कि चाइना की इकोनॉमी के साथ क्या रॉन्ग हो रहा है, मतलब क्या इश्यूज हैं चाइना की इकोनॉमी के साथ, वो मैं पहले आपको बता देता हूं। देखिए सबसे पहली जो चीज है वो है आपका इकोनॉमिक जो लैंडस्केप है चाइना में, उसमें बहुत बड़ा आपको डिस्पैरिटीज देखने को मिलेगा। मेरे कहने का मतलब यह है कि पहले अगर आप देखोगे तो चाइना जितना भी प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करता था, जितना भी इंडस्ट्रियल आउटपुट होता था, वो कंज्यूम हो जाता था, क्योंकि चाइना की आबादी बहुत ज़्यादा थी, अभी भी है, लेकिन यंग आबादी थी तो कंजम्पशन बहुत ज़्यादा थी। लेकिन क्या हुआ है कि अभी कंजम्पशन उतना नहीं है, लेकिन उनका जो इंडस्ट्रियल आउटपुट है वो कहीं ज़्यादा हो गया है, जिसकी वजह से उनका जो स्टॉक है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। तो industrial output has surpassed the domestic consumption, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। और साथ ही साथ आपको पता होगा जब भी इस तरह की चीजें होती हैं, मतलब जब सप्लाई बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और डिमांड उतना होता नहीं है, तो उस केस में क्या होता है, वो होता है आपका deflation. And let me tell you, deflation inflation से कहीं ज्यादा खतरनाक होता है। इन्फ्लेशन में तो क्या है, स्टिल आपका ग्रोथ हो रहा है, ठीक है। जैसे मान लो अगर भारत में 8-10% का इन्फ्लेशन आ भी जाए, ऑल्दो अभी इस समय 6% के आसपास है, 5-6%, लेकिन 8-10% का ग्रो इन्फ्लेशन आ भी जाए तो स्टिल ग्रोथ हमारी अच्छी खासी हो जाती है ताकि वो हम मैनेज कर सकें। लेकिन डिफ्लेशन के केस में क्या है कि यहां पर आपकी जो पूरी इकोनॉमी है वो एकदम स्टैग्नेंट हो जाएगी, बढ़ नहीं पाती है, जिसकी वजह से ये बहुत खतरनाक हो जाता है और आप एक ट्रैप में फंसते जाते हो। तो चाइना के अंदर ये एक तरह का बहुत बड़ा डर है कि क्या वहां पर एक डिफ्लेशन का जो दौर है वो स्टार्ट होने वाला है। और रिसेंटली आपको याद ही होगा प्रॉपर्टी सेक्टर कितने बड़े क्राइसिस में था, वो एक साफ इंडिकेशन है। मतलब प्रॉपर्टी के जो दाम है, जिन जिस दाम पर लोगों ने लिया था वो एक्चुअल में गिर गया। सोच के देखिए, अगर आपने 1 करोड़ का घर लिया और आपको बेचना पड़ रहा है 60 लाख में, 70 लाख में, तो वो कितना खतरनाक होगा। तो वो एक डिफ्लेशन का बहुत ज्यादा खतरा है।
साथ ही साथ चाइना के अंदर जो लोकल गवर्नमेंट्स हैं उनके ऊपर कर्ज काफी ज्यादा बढ़ गया है। ऑल्दो यहाँ पर कई लोग डिबेट कर सकते हैं कि सर यहाँ पर जो एक्सपोर्ट है वो तो चाइना करता ही है। देखो चाइना का जो एक्सपोर्ट है वो तो बढ़ ही रहा है, लेकिन ये भी एक तरह से स्टेबल होता जा रहा है, मतलब उतनी बड़ी बढ़ोतरी देखने को नहीं मिल रही। और इसका कारण यह है because of trade tensions. China का यूएस के साथ, बाकी के मेजर इकोनॉमीज के साथ जो लगातार ट्रेड टेंशंस बढ़ रहा है, वो व्यापार नहीं करना चाह रहे हैं। भारत भी कोशिश कर रहा है कि अपना जो ट्रेड है वो चाइना के साथ कम किया जाए, हम जो इंपोर्ट करा रहे हैं कम करें, ज्यादातर देश ऐसा ही करना चाह रहे हैं। तो इसकी वजह से चाइना के लिए ये सिचुएशन बहुत ज्यादा आप कह सकते हैं कि नेगेटिव है एक तरह से। तो चाइना एक्सपीरियंस कर रहा है एक प्रकार से shift from high speed growth to a more moderate pace. मतलब आप देखिए 2023 में चाइना की जीडीपी ग्रोथ कितनी थी, 5.5%। उसके पहले वाले एक दो दशक में अगर आप देखोगे पिछले 20-25 वर्षों में चाइना की जीडीपी ग्रोथ डबल डिजिट में रहा करती थी। तो एक तरह से जो हाई स्पीड ग्रोथ वाला पूरा सिनेरियो था वो अब बदलकर मॉडरेट सिनेरियो की तरफ यहां पर जा रहा है। और इसके कई सारे फैक्टर्स हैं जो मैं यहां पर आपको और बताना चाहता हूं। जैसे कि वर्ल्ड बैंक का अगर आप देखोगे, वर्ल्ड बैंक ने जो कहा है कि China has been undergoing a shift from investment driven growth model to one that emphasizes consumption and services. जैसा मैंने आपको बोला ना कि पहले चाइना के लिए इश्यूज नहीं होता था कंजम्पशन का, आबादी इतनी थी, यंग पॉपुलेशन थी, कंज्यूम करते थे, वो जो प्रोड्यूस करता था वो कंज्यूम हो जाता था। लेकिन अब चाइना को कहीं ना कहीं कंजम्पशन के ऊपर काफी ज्यादा फोकस करना पड़ेगा। साथ ही साथ जो इन्वेस्टमेंट था इंफ्रास्ट्रक्चर में, हैवी इंडस्ट्रीज में, जिसकी वजह से चाइना में बहुत एक्सपेंशन हो रहा था, जीडीपी ग्रोथ हो रही थी, लेकिन अब वो लगातार स्लो होती जा रही है, क्योंकि जब इकोनॉमी मैच्योर होती है तो आप इसके भरोसे नहीं रह सकते, फिर आपको सर्विसेज पर ज्यादा फोकस करना पड़ेगा। और इसके अलावा यहां पर जो चाइना का डेमोग्राफिक डिविडेंड है वो भी आपको पता है कि ओवरऑल ये खत्म होता जा रहा है, क्योंकि यूथ की पॉपुलेशन कम हो रही है और जितना ज्यादा यहां पर एजिंग पॉपुलेशन होगा वो आपके लिए भार की तरह होती जाती है, मतलब आपको उनको संभालना है। यंग पॉपुलेशन, वर्किंग पॉपुलेशन कम है तो आपको जो वर्कफोर्स है उसमें ज्यादा एक तरह से प्रोडक्टिविटी लाने की कोशिश करनी पड़ेगी। इसके अलावा अगेन आप देख सकते हो यहाँ पर जो काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशंस है उन्होंने कहा है कि यूनाइटेड स्टेट्स, बाकी के जो इकोनॉमीज हैं उनके साथ ट्रेड टेंशंस की वजह से चाइना का जो ओवरऑल एक्सपोर्ट सेक्टर है वो भी आपका काफी ज्यादा इंपैक्ट हुआ है। टैरिफ्स लगाए जा रहे हैं, ट्रेड बैरियर्स लगाए जा रहे हैं, जिसकी वजह से जो सप्लाई चेन है वो डिसरप्ट हो गई है। ग्लोबल जो डिमांड है चाइनीज गुड्स की वो लगातार कम होती जा रही है। तो ये सारे फैक्टर्स हैं। लेकिन इसके साथ साथ एक और जो मेजर फैक्टर आप लगातार सुनते होंगे वो है आपका एनवायरमेंटल फैक्टर, क्योंकि चाइना ने पिछले कुछ दशकों में लगातार यहाँ पर इंडस्ट्रियलाइजेशन किया है, बहुत सारा जो एनवायरनमेंट में पोल्यूशन है, बहुत सारी चीजें हुई हैं यहाँ पर, लेकिन अब उसको वो कंट्रोल करने की जरूरत है। तो एक तरफ आपको यहाँ पर बाकी चीज़ों को देखना है, इकोनॉमी को देखना है, इंडस्ट्रियलाइज मतलब यहाँ पर जो इकोनॉमी है उसमें बढ़ोतरी हो, दूसरी तरफ आपको सस्टेनेबिलिटी की तरफ जाना है, तो इसको तो बैलेंस करना और ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो ये एक चीज़ देखना होगा कि आखिरकार चाइना इसको कैसे कर पाता है। लेकिन यहां पर अब मैं आपसे डिस्कस करना चाहूंगा रिगार्डिंग द थर्ड प्लेनम। देखो क्या हुआ है कि 1970 से लेकर अभी तक आप देखोगे चाइना ने 800 मिलियन पीपल, मतलब this is huge number, no doubt about it, मतलब 80 करोड़ लोगों को पॉवर्टी से बाहर निकाला है। लेकिन चाइना आज के डेट में ऐसे रास्ते पर खड़ा है जहां पर उसको देखना होगा कि कहीं वो जापान के रास्ते तो ना चला जाए, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया जापान में जिस तरह का डिफ्लेशन का दौर देखने को मिला, वहां की जो पूरी इकोनॉमी है वो एकदम स्टैग्नेंट हो गई, ग्रोथ ही नहीं हो रही थी चाइना में बहुत लंबे समय तक। अगर आपको याद हो, मैंने शायद पिछले साल ही वीडियो बनाया था regarding their negative interest rate. बहुत साल बाद जाकर उन्होंने अपना इंटरेस्ट रेट को नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ लाया। तो ये जापान की हालत थी पिछले 20-25 वर्षों से। तो वही कहीं ना कहीं चाइना को डर है कि क्या उसी रास्ते पर जाएगा। ये जो थर्ड प्लेनम की मीटिंग हो रही है अभी चाइना के अंदर, ये कई सारे इश्यूज को लेकर डिस्कशन होगा, मतलब लोगों को एक दिशा दिखाई जाएगी कि चाइना की इस समय ये सिचुएशन है, हम इस तरफ आगे बढ़ सकते हैं। लास्ट वाला जो प्लानम हुआ था 5 साल पहले 2020 के अंदर, तो उसमें यहां पर लोगों को बोला गया था, उसका जो मेन मकसद ये निकल कर आया था कि उनकी जो पर कैपिटा जीडीपी है उसको मॉडरेटली जो डेवलप्ड नेशंस होते हैं जिनका जो पर कैपिटा जीडीपी होता है उस तरह का लेकर आना है बाय 2035। और 2020 के प्लेनम मीटिंग के अंदर ये डिसाइड हुआ कि 2035 तक जो चाइना के अंदर डिस्पैरिटीज हैं regarding urban rural development, development between अलग अलग रीजन्स, जो वहां पर डिस्पैरिटीज हैं, लिविंग स्टैंडर्ड जो है अलग अलग रीजन्स में आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा, वो डिस्पैरिटीज काफी हद तक खत्म हो जाएंगी 2035 तक। और चाइना का जो एक और मकसद है 2035 तक अपनी मिलिट्री को मॉडर्नाइज करना, वो भी उस दिशा में आगे बढ़ रहा है। साथ ही साथ इस बार का जो मीटिंग है, प्लेनम मीटिंग है, उसमें कई सारे एफर्ट्स को लेकर डिस्कशन होगा, जैसे कि, अ, कैसे एडवांस मैन्युफैक्चरिंग को ज्यादा प्रमोट किया जाए। मैंने आपको बताया ना वहां पर वर्किंग एज पॉपुलेशन खत्म हो रही है, तो इसकी वजह से वहां पर और ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग कैसे कम लोगों के साथ, कम ह्यूमन रिसोर्स के साथ और ज्यादा वो कर सकते हैं, उसके ऊपर फोकस होगा। जो टैक्स सिस्टम है उसको रिवाइज किया जाए ताकि जो लगातार कर्ज बढ़ता जा रहा है वहां की गवर्नमेंट के ऊपर वो कैसे कम हो। साथ ही साथ प्रॉपर्टी क्राइसिस को कैसे मैनेज किया जाए, डोमेस्टिक कंजम्पशन को कैसे और बढ़ाया जाए, बूस्ट किया जाए, प्राइवेट सेक्टर को कैसे रिवाइटलाइज किया जाए, ये सारी चीजों को लेकर डिस्कशन होने वाला है इस प्लेनम मीटिंग के अंदर। और फाइनली इस वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि चाइना की जो इकोनॉमी है वो किस दिशा में आगे बढ़ रही है, यहां से आगे क्या होना है। तो मैं आपको बता दूं कि यहां पर जो गोल्डमैन सैश है उनका जो अभी रिपोर्ट आया था, देखिए उन्होंने ये कहा कि जिस तरह का सेकेंड क्वार्टर में जीडीपी ग्रोथ का गिरावट हुआ है, इसकी वजह से उन्होंने अपना जो फोरकास्ट है 2024 के जीडीपी ग्रोथ का चाइना के अंदर, इसको 5% से गिराकर 4.9% कर दिया है। और इसको लेकर गोल्डमैन सैक्स ने कहा है कि अगर इसको काउंटर करना है, क्योंकि यहाँ पर अगर चाइना चाहता है कि उनकी जीडीपी ग्रोथ बनी रहे तो उनको अपने डोमेस्टिक डिमांड को संभालना होगा, उसको थोड़ा सा स्ट्रांग करना होगा। वो चाइना की सरकार कैसे करेगी, क्या होगा, वो तो आगे समय बताएगा। इनफैक्ट आईएमएफ का भी मैं आपको बता दूं, आईएमएफ ने ये एक्चुअली कहा था कि इनकी जीडीपी ग्रोथ 5% के आसपास हो सकती है, लेकिन अगेन 2029 तक उनकी जीडीपी ग्रोथ 3.3% तक आ जाएगी। And again because of the same reason, because of ageing population, lower productivity growth, तो इस तरह के इश्यूज हैं। अब देखते हैं आगे क्या होता है, बट I hope कि इस वीडियो के अंदर आपको डिटेल से समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली चाइना की जीडीपी ग्रोथ के साथ क्या हो रहा है। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखिए यहां पर क्या बता सकते हो, इनमें से कौन सा वर्क है जो कि जीडीपी कैलकुलेशन के अंदर लिया जाता है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप प्रतिज्ञा बैच को लेना चाहते हो जो कि परसों मॉर्निंग से स्टार्ट हो रहा है, you can use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study IQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।